Hello friends, welcome to channel. और इस वीडियो में हम लोग Poco X5 Pro 5G का Unboxing करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स इसको मैंने खरीदा है Flipkart से, आप देख सकते हैं ये रहा इसका बॉक्स। वेरिएंट की बात कर लें तो आपको इसमें सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B ROM मिलता है। कलर की बात कर लें तो Astral Black कलर का है। तो चलिए फ्रेंड्स अब इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं आपको इसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले मिल जाता है, full H D plus AMOLED display है। बाकी आपको इसमें Snapdragon seven seventy eight G five G processor मिल जाता है, आपको सेवन फाइव जी बैंड मिल जाता है। बाकी कुछ स्पेसिफिकेशंस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आपको इसमें 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिला हुआ है, बाकी 67 वाट का आपको चार्जर मिला है, 5000 एम एच की बैटरी है और भी कुछ डिटेल्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या सब आपको मिल जाता है इनसाइड द बॉक्स. तो जैसे ही ओपन करते हैं सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बॉक्स है। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं। फिर आपको यहाँ पे Mobile फ़ोन मिला हुआ है, तो आप देख सकते हैं अभी ये पैक्ड है, तो इसको थोड़ी देर में पील करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स इसको भी अभी रख देते हैं। बाकी देख लेते हैं इनसाइड द बॉक्स आपको क्या सब मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको 67 वाट का एक चार्जर मिला हुआ है, बाकी आपको एक केबल मिला हुआ है। केबल की बात करें तो यहाँ पे आपको type A to type C वाला केबल मिला हुआ है। तो चलिए आप चेक कर लेते हैं कि आपको दूसरे बॉक्स में क्या सब मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं जैसे इसको ओपन करते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक सिम इजेक्टर टूल मिला हुआ है, बाकी आपको यहाँ पे कुछ पेपर वर्क मिला हुआ है और आपको एक केस मिला हुआ है। तो चलिए आप केस का भी क्वालिटी देख लेते हैं कैसा मिला हुआ है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये एक ट्रांसपेरेंट केस है। अगर आपने Redmi Note 12 Pro का भी Unboxing देखा होगा तो कुछ ऐसा ही केस आपको मिला हुआ था। तो आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं कैसा है Smartphone. तो चलिए जल्दी से इसको अनपैक करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कुछ ऐसा है डिजाइन पैटर्न। अगर मैं इसको Redmi Note 12 Pro 5G से कंपेयर करूं तो उसमें आपको ग्लास बैक मिल जाता है, यहाँ पे आपको टेक्सचर्ड प्लास्टिक बैक मिल जाता है। और बाकी देख सकते हैं यहाँ पे Poco की ब्रांडिंग है, काफी ग्लॉजी सा है ये। बाकी साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिला हुआ है। बाकी जैसे मैंने कहा ये पूरा प्लास्टिक बैक है, 3.5 mm जैक मिल जाता है, बाकी टॉप में स्पीकर मिला हुआ है, आपको यहाँ पे सेकंड नॉइस कैंसिलेशन माइक है, आईआर ब्लास्टर मिला हुआ है। इस साइड आप देख सकते हैं यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट रीडर मिल जाता है। बाकी दूसरे साइड देख लें तो यहाँ पे काफी फ्लैट है, यहाँ पे कुछ नहीं मिला हुआ है। बॉटम में आपको एक और स्पीकर मिल जाता है, बाकी यहाँ पे टाइप सी पोर्ट है और आपको डुअल सिम का सपोर्ट मिला हुआ है। यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड स्लॉट नहीं मिला हुआ है। फ्रंट में आपको यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिला हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स आप जो ट्रांसपेरेंट केस कंपनी प्रोवाइड किया है उसको देख लेते हैं कैसा लगता है ये। तो फ्रेंड्स ओवरऑल अगर मैं बात कर लूँ तो इसकी जो फिटिंग है वो काफ़ी सही है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्रोटेक्शन ये आपको ओवरऑल दे देगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के लिए इतना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो याद से वीडियो को लाइक करेगा, ज़्यादा शेयर करेगा। और फ्रेंड्स इस Mobile को मैं Redmi Note 12 Pro 5G से भी कंपेयर करने वाला, तो याद से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय।